अपने गुरू मनमोन देशाई की तर्च पर ही डेविड धवन अपनी फिल्म जुड़वा टू शुरू करते हैं जब दो जुड़वा भाई पेदा होते ही बिछड़े जाते हैं जोवा भाई या बहन पर भी बॉल्यूड में एक फार्मूला है कि एक तेज तर्रार होगा तो दूसरा सीधा और साधा राम और शाम से ये फार्मूला चला आ रहा है और फार्मूला प्रेमी डेविड धवन इसी फार्मूले को यहां भी दिखाते हैं लंदन का प्रेम सीधा साधा है सीधा दिखाना है तो उसकी आँखों पर जश्मा चड़ा दो मंबई में पला बड़ा राज़ा चालू है गंपदी वप्पा मोरिया परेशान करे मुझे छोरिया गाकर वह बगवान की प्रार्थना करता है फिल्म के शुरू में ही इस पस्ट कर दिया गया है कि यदि दोनों भाई पास पास हुए तो एक रोएगा तो दूसरा भी रोएगा दूसरा हसेगा तो पहला भी हसेगा लंदन और मुंबे में हजारो किलोमेटर का फासला है इसलिए ये कनेक्शन काम नहीं करता लेकिन जब राज़ा लंदन जा पहुचता है तो ये कनेक्शन काम करने लगता है एक अपनी गल्फरेंड को चूमता है तो दूसरा भी चूम रोमांस के लिए दो लड़कियां भी है समायरा और अलिशका अलिशका तो राजा पर इसलिए फिदा हो जाती है कि उसने एक मेट के लिए उसे किस किया इन दोनों हिरोनों का काम यही है ब्यूटी विद ब्रेन वाली बात उन पर लागू नहीं होती इन फार्मूलों के अलावा विलेन वाला ट्रेक भी डाला गया है जो शुरुआती मिंटों में नजर आता है और फिर क्लाइमेक्स में क्योंकि फिल्म के अंत में मारा मारी जरूरी है इस देखी दिखाई काहनी के बीच वरून धवन का शोडा लगया है वे कॉमेडी करते हैं डांस करते हैं मारा मारी करते हैं इमोशनल भी हो जाते हैं बुंडों को जोरदार किक्स लगाते हैं हिरोईनों को किस करते हैं उनके ये सारे कारणा में अच्छे लगते हैं क्योंक नहीं दिया गया है, जबकि डेविड धवन की फिल्मों में साइट करेक्टर को दमदार रोल दिये जाते नहीं हैं, यहां पर अनुपम खेर, पवन मलोतरा, तापसी पन्नू, सचीन खड़ेकर, जाकिर हुसेन, जैसे दमदार कलाकार फिल्म में हैं, लेकिन सब के रोल दबे ह हैं, उनके पास करने को जादा कुछ नहीं है, डेविड धवन की फिल्मों में लॉजिक की बात व्यर्थ है, लॉजिक को साइड में भी रखा जाए, तो फिल्म पूरी तरह मनोरंजन नहीं करती, कुछ सीन जरूरे से हैं, जहां पर हसी आती है, लेकिन इनकी संख्या कम है, तोतले और काले लोगों की हसी उडाने को कॉमेडी तो नहीं कहा जा सकता, फिल्म की लंबाई भी अखरती है, पहले हाफ में यह जितना मनोरंजन करती है, दूसरे हाफ में यह मनोरंजन का जर्ना सूप जाता है, क्योंकि बार बार वही बातें दोराई जाती है, जैसे बेग्राउंड म्यूजिक रखा है गाने फाइट और कामेडी को थोड़े थोड़े अंतराल में पेश किया है ताकि दर्शक ज्यादा सोच नहीं पाए और इसमें वे काम्याब भी रहे हैं लेकिन कहानी में दम न होने के कारण फिल्म एक जगह जाकर हाफने लगती है और ऐसा महसूस होने लगता है कि बात को खीचा जा रहा है डेविड ने कुछ नया करनी की बज़ाए चीर परिचित फार्मुलों पर ही चलना पसंद किया है काहनी में दम नहीं हो तो समवाद पर खासी महनत की जाती है लेकिन जुड़वाट टू के समवाद बेदम है दूर से देखा तो आलिया भट्ट थी पास में जाकर देखा तो महेश भट्ट था जो समझ में आता है वो बोल देता हूँ और जो समझ में नहीं आता वो वाटसेप कर देता हूँ जैसे समवाद लगातार फिल्म में सुनने को मिलते हैं अब इस पर ठाके तो नहीं लगाये जा सकते वरुन धवन ने पूरी फिल्म को कंदे पर बखू भी उठाया है राजा के किरदार में वे जादा जमे कॉमेडी, एक्शन, इमोशन, रोमांस, टांस में उन्होंने अपना सो प्रतिशन दिया है फिल्म की कम्यों को अपने अभिने से कई बार वे ढख लेते हैं फिल्म में हिरोईनों के लिए कुछ नहीं था जेकलिन फर्नांडीस ग्लेमरस लगी जटकी तापसी पन्नून के अभिने में अवसहस्ता नजर आई वरुन धवन के दोस्त के किरदार में राशपल यादाव उम्र दराज लगे संगीत के मामले में पुराने गीत चलती है क्या 9-12 और उची है बिल्डिंग ही बहतर रहे हैं कुल मिलाकर जुड़वा 2 एक टाइम पास मूवी है डेविड और वरुन धवन से डबल धमाल के उम्मित थी वो पूरी नहीं हो पाती इस फिल्म को मैं पांच में से धाई स्टार देता हूँ